जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम ऐसी ट्रिक बताएंगे जिससे बिजली यूनिट आप खुद से निकालना सीख जाएंगे। बिजली का बिल हमेशा यूनिट के हिसाब से आता है। लाइनमैन बिजली के मीटर से रीडिंग लेता है, फिर बिजली विभाग के द्वारा जितने यूनिट बिजली एक महीने में खर्च की जाती है उतने यूनिट का बिल बनाकर हमारे घरों में भेज दिया जाता है। बस हमें यही समझना है कि यूनिट क्या होता है और कैसे कैलकुलेशन करके इस यूनिट को निकाला जाता है। तो समझिएगा कि यूनिट क्या होता है, ध्यान दीजिए। एक किलोवाट का बिजली उपकरण एक घंटा लगातार उपयोग में जितनी बिजली की खपत करता है उस खपत को ही एक यूनिट कहते हैं। यूनिट को किलोवाट घंटा भी कहा जाता है। जितने किलोवाट का उपकरण एक दिन में जितने घंटे यूज हो रहा है उस किलोवाट को उतने घंटे से गुणा करने पर जो आएगा वही एक दिन की यूनिट हो जाती है। मतलब हमें यूनिट निकालने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। पहला, जिस उपकरण को हम यूज कर रहे हैं उसका पावर किलोवाट में, और जितनी देर उस उपकरण को यूज कर रहे हैं वो समय घंटे में, फिर दोनों को गुणा कर देंगे, यूनिट आ जाएगा। हम सोच रहे हैं कि ये पावर जो कि हमें किलोवाट में चाहिए कहाँ से मिलेगा। पावर जो उपकरण होगा उस उपकरण पर लिखा रहता है, चाहे वो बल्ब हो, एलईडी हो, टीवी हो, पंखा, कूलर, फ्रिज, इंडक्शन चूल्हा, घर का सबमर्सिबल पंप, मिक्सर मशीन, सब पर उसका पावर लिखा रहता है। जैसे इस बल्ब पर इसका पावर लिखा हुआ है हंड्रेड वाट, और ये इस एलईडी पर इसका पावर लिखा हुआ है एक वाट, और ये दूसरा एलईडी है इस पर इसकी पावर लिखी हुई है नाइन वाट, और ये प्रेस है इस पर इसकी पावर लिखी हुई है एक हज़ार वाट। पावर तीन तरह से लिखा हो सकता है, या तो किलोवाट में लिखा होगा, या तो फिर वाट में लिखा होगा, या फिर हार्स पावर जिसको एचपी कहते हैं। ठीक है, तो यूनिट निकालने के लिए हमें वाट या एचपी को किलोवाट में कन्वर्ट करना पड़ता है। यूनिट निकालने के लिए हमें सिर्फ तीन बातों को ध्यान देना है। नंबर एक, अगर उपकरण पर उसका पावर वाट में दिया है तो उसको किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए जितने वाट दिया होगा उसको zero point zero zero one से गुणा कर देंगे तो किलोवाट हो जाएगा।
नंबर दो, अगर उपकरण पर उसका पावर एचपी में दिया है तो उसको किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए जितने एचपी दिया होगा उसको 0.746 से गुणा कर देंगे तो किलोवाट हो जाएगा। अगर उपकरण को उपयोग करने का समय मिनट में दिया है तो जितने मिनट यूज किया है उसको 60 से भाग दे देंगे तो घंटे में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम लोग यूनिट निकाल के देख, मान लीजिए 60 वाट का ये बल्ब है, रोज़ इसको 8 घंटे जलाया जाता है तो महीने में कितने यूनिट बिजली खर्च होगी। इस बल्ब का पावर 60 वाट दिया है तो सबसे पहले इसको किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए हम 0.001 से गुणा कर लेंगे तो ये हो जाएगा 60 इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन बराबर ये हो गया 0.06। अब ये 0.06 किलोवाट हो गया। इसको रोज़ 8 घंटे यूज किया जा रहा है तो समय घंटे में ही दिया है तो हमें इसको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम एक दिन की यूनिट निकालने के लिए 0.06 किलोवाट को 8 घंटे से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा 0.06 इंटू एट, ये हो गया बराबर 0.48 यूनिट। ये एक दिन की यूनिट है। अब हमको एक महीने की यूनिट निकालना है तो एक महीने में 30 दिन होते हैं तो ये 0.48 को 30 से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा 0.48 इंटू थर्टी, ये बराबर हो गया 14.4 यूनिट। ये एक महीने की कुल यूनिट निकल आई। अब हम एक उदाहरण के तौर पर किसी के घर का बिजली का बिल निकाल कर देखते हैं। मान लीजिए उस घर में 60 वाट के दो बल्ब प्रतिदिन 3 घंटे, 8 वाट की 5 एलईडी लाइट प्रतिदिन 5 घंटे, 80 वाट के दो पंखे प्रतिदिन 7 घंटे, 1 किलोवाट का एक प्रेस प्रतिदिन 1 घंटा 30 मिनट, एक एचपी मतलब एक हार्स पावर का एक मोटर प्रतिदिन 1 घंटा 45 मिनट और एक टीवी जो कि 120 वाट की है प्रतिदिन 7 घंटे उपयोग किए जाते हैं। तो महीने में कुल कितने रुपए का बिल आएगा यदि प्रति यूनिट का मूल्य चार रुपया पचास पैसा है तो। अब सबसे पहले हम प्रत्येक उपकरण का प्रतिदिन का यूनिट निकालेंगे। जैसे कि यहाँ पर 60 वाट के दो बल्ब हैं तो बल्ब का कुल पावर हो जाएगा 60 गुणे दो बराबर 120 वाट हो जाएगा। अब इस 120 वाट को हम किलो वाट में बदलने के लिए 120 को 0.001 से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा 120 गुणा ज़ीरो ज़ीरो वन, तो ये हो जाएगा zero point one two zero. ये अब किलोवाट हो गया। अब ये बल्ब तीन घंटे प्रतिदिन जल रहे हैं, तो इसका यूनिट निकालने के लिए हम इस किलोवाट को ज़ीरो वन टू ज़ीरो को तीन से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा zero point one two zero into three, ये हो गया zero point three six zero unit. ये एक दिन का यूनिट हो, होगा। इसी तरह यहाँ पर पाँच एलईडी हैं जो कि आठ वाट की हैं, तो इसका कुल पावर हो जाएगा आठ इंटू पाँच बराबर चालीस वाट। अब इस चालीस वाट को किलो वाट में बदल लेंगे, तो चालीस into zero point zero zero one बराबर zero point zero four kilo watt. ये प्रतिदिन पाँच घंटे यूज की जा रही हैं, तो इसका यूनिट हो जाएगा zero point zero four into five बराबर ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो unit. ये एक दिन की यूनिट हो गई। इसी तरह अस्सी वाट के दो पंखे हैं, तो पंखों का कुल पावर हो जाएगा अस्सी इंटू टू बराबर वन सिक्स ज़ीरो वाट। अब इस वाट को किलो वाट में बदल लेंगे, तो ये हो गया one six zero into zero point zero zero one बराबर ये हो गया zero point one six zero kilo watt. इसको प्रतिदिन सात घंटे यूज किया जाता है, तो अब इस समय को इस किलो वाट में गुणा कर देंगे तो यूनिट निकल आएगा, तो ये हो जाएगा zero point one six zero into seven बराबर one point one two zero unit. अब यहाँ पर एक किलोवाट का एक प्रेस है, तो ये तो किलोवाट में ही है इसकी पावर, तो इसको तो कुछ चेंज नहीं करना है। अब समय जो दिया है, समय दिया है एक घंटा तीस मिनट, तो एक घंटा तो ठीक है, इस तीस मिनट को हम घंटे में बदलने के लिए तीस को साठ से भाग दे देंगे, तो ये हो जाएगा वन प्लस तीस भागे साठ, तो ये हो जाएगा one plus zero point five बराबर वन पॉइंट फाइव घंटे। अब यूनिट निकालने के लिए हम one into one point five बराबर वन पॉइंट फाइव यूनिट, ये एक दिन का यूनिट हो गया। अब यहाँ पर एक एच पी की मोटर है जो कि प्रतिदिन एक घंटा पैंतालीस मिनट चल रही है, तो सबसे पहले एक एच पी के मोटर को हम किलोवाट में बदल लेंगे, तो इसको किलोवाट में बदलने के लिए zero point seven four six से गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा one into zero point seven four six, तो बराबर हो गया zero point seven four six, ये किलोवाट हो गया। और यहाँ पर समय है एक घंटा पैंतालीस मिनट, तो हम पैंतालीस मिनट को साठ से भाग देकर घंटे में बदल लेंगे, तो ये हो जाएगा वन प्लस पैंतालीस भागे साठ, ये हो जाएगा बराबर वन पॉइंट सेवन फाइव घंटे।
अब इसको यूनिट निकालने के लिए हम zero point seven four six into one point seven five गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा one point three zero five five unit. अब एक सौ बीस वाट की टीवी है जो, <clears throat> तो इसको हम सबसे पहले एक सौ बीस गुणित zero point zero zero one कर लेंगे तो ये हो जाएगा zero point one two zero. अब ये किलो वाट हो गया। अब इस किलो वाट को सात घंटे प्रतिदिन चल रही है तो सात घंटे से गुणा कर देंगे तो zero point one two zero गुणित सात, तो ये हो जाएगा zero point eight four zero unit. ये एक दिन का टीवी का यूनिट हो गया। अब हम कुल यूनिट निकालने के लिए जितने भी उपकरण हैं इनके प्रति दिन के यूनिट को जोड़ लेंगे तो ये हो गया zero point three six plus zero point two zero plus one point one two zero plus one point five plus one point three zero five five plus zero point eight four zero, तो ये हो गया five point three two five five. अब मान लीजिए एक महीने में तीस दिन है तो तीस दिन का कुल यूनिट कितना हो जाएगा, इसको गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा five point three two five five into three zero बराबर one five nine point seven six five. ये एक महीने का यूनिट हो गया जिस महीने में तीस दिन है। तो कुल मूल्य कितना हो जाएगा, एक यूनिट का रेट है यहाँ पर चार रुपये पचास पैसे, तो जितने यूनिट आया है उसको चार रुपये पचास पैसे मतलब फोर पॉइंट फाइव जीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा one five nine point seven six five into four point five, ये हो गया बराबर सात सौ अठारह रुपया चौरानवे पैसा।